बलराम मेरे साथ लगातार जुड़े हुए हैं बलराम आतिशी ने केवल पंजाबी बाग का सब्वे देखा वो बता रहे हैं कि वहाँ पर टाइल्स तूटी हुई है लेकिन टाइल्स तूटने जैसी हालत तो नारायना के सब्वे की भी है सुरक्षा की बात होती है तो मुनिर्का का सब्वे इतना असुरक्षित लगता है कि वहाँ पर कैमरे और सुरक्षा गार्ट तो वहाँ पर होते ही नहीं NSP का मेरा अपना निजी अनुभव कहता है NSP पर एसकलेटर नहीं लगे हुए हैं ऐसी ही हालत मोती बाग के सब्वे की भी है तो ऐसे कई सब्वे हैं क्या ये टाइम लाइन बहुत कम नहीं है कि जुलाई महीने तक इस सारे सब्वे ठीक हो जाएंगे देखिए अगर काम करने की इच्छा हो तो कोई भी चैलेंज बड़ा नहीं होता है और यही वज़य है कि जब आउचक निरिछन दिल्ली की पी डवलू मंतरी आतिशी ने सब्वे का किया तो कहीं न कहीं उन्हें नजर आया कि वहाँ पर जो प्लास्टर है वो तूटा पड़ हुए हैं वहाँ पर लाइट की ब्यवस्ता नहीं है इसके अलावा जो सुरच्छा कर्मी तैनात होने चाहिए वो भी नदारत थे वहाँ पर ना तो CCTV कैमरे थे और ना ही वहाँ पर जो सुरच्छा कर्मी है वो तैनात थे तो ऐसे में रात के अंधेरे में अगर वहाँ से मह निलाएं गुजरेंगी तो वो भी असुरचित महसूस करेंगी तो कई ऐसे सवाल थे इसको ले करके जब उन्होंने पंजाबी बाग के सब्बे का निर्च्ण किया तो उन्होंने पाया की सब्बे का जो हालत है वो बत से बत्तर है। हैं वो सही होने चाहिए दुरुस्त होने चाहिए उनका काया कल्प होना चाहिए सभी सब्वे में CCTV कैमरे लगाए जाएं उनकी फर्स को रिपेर किया जाए इसके अलावा जो लाइटिंग की बेवस्ता है वो परियाप्त मात्रा में की जाए इसके अलावा हर सब्वे में सुर कालरवाई के बाद दिल्ली की जन्ता जिन सब्वे में वो असुरचित महसूस करते हैं या ये देखते हैं कि इसका काया कल्प नहीं हुआ यहाँ पर समुचित बेवस्था नहीं है यहाँ पर CCTV कैमरे नहीं लगाए गए हैं यहाँ पर सुरच्छा गाड नहीं तैनात किये आप कालरवाई की जाएगी तो जल्द ही जुलाई तक हमें यह सारे सब्वे सुरक्षित मिलेंगे लाइट से लेस मिलेंगे और साथी साथ महां की फर्ष और एसकलेटर ठीक होकर मिलेंगे बहुत बहुत शुक्रिया बलराम जानकारी के लिए